आईआईबी के दस हजार से अधिक विद्यार्थियों को शासकीय वैद्यकीय महाविद्यालयों में एमबीबीएस के लिए प्रवेश। ग्यारहवीं, बारहवीं, नीट और एम्स की संपूर्ण तैयारी के लिए महाराष्ट्र का एकमात्र आईआईबी नांदेड़ और लातूर।
सर दिल्ली में जो किसान आंदोलन चल रहा है उसके बारे में आप क्या कहेंगे जो लाठीचार्ज भी हुआ है उसके बारे में?
नहीं, मैं सबको आपके माध्यम से विनती करता हूँ कि वो सिर्फ किसानों का आंदोलन नहीं, जो भी अनाज खाता है उसका आंदोलन है। क्योंकि मोदी शाह के दोस्त अंबानी अदानी जब ये सब धान के गोडाउन भरेंगे, उनके पास गोडाउन तैयार है, अंबानी के पास खुदरा बाजार तैयार है, और ये पहले गोडाउन बनाए, एफसीआई को ख़त्म किया, फूड पीडीएस जो है सिस्टम है उसको ख़त्म किया, और आज हम अदानी अंबानी से धान लेंगे तो क्या हमें सस्ते में देंगे? तो यह आंदोलन हम सभी का है, जो भी अनाज खाता है उसका है, पहली बात। दूसरी बात, कल जो लाल किले पर हुआ, इतना बड़ा पुलिस फाटा होने के बावजूद उनका ही आदमी वो ऊपर जाता है और झंडा फहराता है। तो ये साजिश थी, क्योंकि मोदी को ये आंदोलन के ऊपर कुछ नहीं कर रहे थे, कुछ ये किसानों की एकजुट देख के मोदी ठंडा हो गया था, वो एक लफ्ज भी नहीं बोला है। कम से कम 200 किसान मरे हैं आंदोलन में, 150 तो मर गए हैं, लेकिन सही आंकड़ा आता नहीं, 200 मरे हैं। तो एक लफ्ज मोदी प्राइम मिनिस्टर, अरे तू हमारे माता पिता के समान है, तू एक लफ्ज भी नहीं बोल रहा है, तो तू क्या हमारा दुश्मन है क्या? तो बोला नहीं। ये अहिंसा की बात करते हैं, अरे जिनके डीएनए में हिंसा है, आप बाबरी मस्जिद से आज तक देखेंगे, गौरी लंकेश तक और कल क्या महा किले तक, लाल किले तक, तो हिंसा किसने करी? किसानों ने करी या भारत की जनता ने करी? हमेशा हिंसा जो हुई, बॉम्ब विस्फोट किसने करे, दंगे किसने करे, ये जब इतिहास देखेंगे तो सभी हिंसा, जो भी भारत में हिंसा हुई वो सिर्फ मनुवादियों ने करी, और उसको मनु, मनीवादी साथ देते हैं। मनुवादी, मनीवादियों को सिर्फ मनी चाहिए। तो मीडिया मनीवादियों का और चलाते हैं मनुवादी, सरकार किसी की भी हो चलाते हैं मनुवादी। तो ये जो हो रहा है किसानों का आंदोलन, देखो उसमें भी आरएसएस घुसा है। वो ये कौन कक्का का कौन है, वो आरएसएस का आदमी है और वो सात, सात जनों की कमेटी में है। मुझे ताज्जुब हुआ कि ये सब लोग किसान लोग क्या कर रहे हैं। और कल मैंने वो प्रेस कॉन्फ्रेंस बहुत नज़दीक से गहराई से सुनी, देखी। ये लोग माफ़ी मांग रहे हैं, किले के ऊपर जो गया उसके लिए माफ़ी किसान मांग रहे हैं। तो इनको क्या हो गया क्या?
गुना आरएसएस संघ करेगा, मोदी शाह करेगा और ये माफ़ी मांगेंगे। और ये जो आजकल का जो मार्च था फरवरी का, वो सॉरी एक एक या तीस कल संसद पर मार्च था, वो उन्होंने कैंसिल किया और उस दिन वो अनशन कर रहे। अनशन किस लिए कर रहे और मार्च कैंसिल क्यों किया? तो तो हम उनके जाले में फंस जाते हैं, उनके ही कारनामे में हम भी साथ देते हैं। ये लाल किले का जो जो हुआ वो सिर्फ मोदी शाह की साजिश थी। और यदि आप गुजरात फाइल्स पढ़ेंगे या जस्टिस सावंत और जस्टिस कृष्णा अय्यर का रिपोर्ट पढ़ेंगे तो मोदी शाह के ऊपर मास मर्डर का गुना दाखिल करने को उन्होंने बोला था और इनको किसी भी हालत में इनके ज़िंदगी में कोई भी संवैधानिक पद नहीं देने का रिकमेंड किया था मोदी शाह को। ये जस्टिस सावंत और जस्टिस कृष्णा अय्यर दुनिया के सबसे ऊंचे जजेस थे, उन्होंने एक रिकमेंड किया था। और गुजरात फाइल देखिए कि ये किसी को भी जिंदा नहीं रहने देते, वैचारिक विरोधों को मारने का इनका काम है। पंड्या को मारा, वो आईएएस वो इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर बोलता है यदि मैं मेरा मुंह खोलूं तो मोदी जेल में जाएगा। तो ये क्या है? तो ये जो कल का किसानों का आंदोलन रोकने का इनका जो तरीका था उसमें वो फंस गए। लेकिन मैं किसान भाइयों को विनती करता हूं कि जिनके डीएनए में हिंसा है, हिंसा है, हिंसा है, उनको आप अहिंसा के पाठ पढ़ाते हैं और उनको उनकी शरणागति लेते हैं। सवाल ही नहीं आता शरणागति का। तो ये मैं मैं किसानों को बोल रहा हूं कि हमें डट से ये आंदोलन आगे लेना चाहिए।
अभी किसानों को क्या करना चाहिए?
आप भी नहीं तो कभी नहीं। इसीलिए कल टिकैत ने जो किया बहुत अच्छा किया। मैं टिकैत का अभिनंदन करता हूं कि जब उनको अरेस्ट करने आए तो पहले बोला था वो सरेंडर होने की जरूरत, सर सरेंडर क्यों होंगे भाई, गुनाह ही नहीं किया तो सरेंडर होने का सवाल क्या है? तो उन्होंने सरेंडर नहीं हुए, लेकिन वो रोए। वो रो रहा था उधर तो मैं भी रो रहा था इधर, और उसका परिणाम ऐसा हुआ कि सभी किसान वापस आए। जो परेड को आए थे वापस घर गए थे ना, सभी परत वापस आए हैं और बहुत बड़ा माहौल अच्छा हो गया है। मैं सभी किसान नेताओं को विनती करता हूं आपके माध्यम से कि किसी हालत में यदि ये आंदोलन आप पर वापस लेंगे तो आप घर जाके सड़के मरेंगे। तो आपको तय करना है कि मोदी खिलाफ, मोदी शाह के खिलाफ लड़के मरना है या घर जाके सड़के मरना है। मैं सबको विनती करता हूं कि किसी हालत में हम आपके साथ हैं। यदि आप चाहते तो पहले मैं मरने को तैयार हूं, लेकिन ये आंदोलन वापस नहीं लेना चाहिए। जय भारत, जय किसान, जय जवान।